Hello students, welcome to Allen online program. बच्चों, मैं नवनीत कासुंद्रा, मैथ्स फैकल्टी, आप सबको वेलकम करता हूं। और हमारे साथ विकास माहेश्वरी सर हैं, जो इस सेशन में हमारे साथ मैथ्स एक्सपर्ट हैं। Welcome sir to the session.
Hello Navneet sir.
Hello sir. बच्चों, आप सबकी JEE Main की एग्ज़ाम बहुत नज़दीक आ रही है और आप सबकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी। अब आपके मन में बहुत सारे प्रश्न हैं, बहुत सारी क्वेरीज है, उन सबको सॉल्व करने के लिए हमारे साथ सर है, जिनमें हम बहुत सारे क्वेश्चंस पूछेंगे और उनके आंसर लेंगे। तो सर, जैसा कि JEE की एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है, तो बच्चों की बहुत सारी क्वेरीज है, जिसमें अपन कुछ चैप्टर्स डिस्कस करते हैं और उनकी क्वेरीज भी डिस्कस करते हैं सर।
बिल्कुल सर, बच्चों के एंजाइटी हो रही है बच्चों को, तो उसको अपन सॉल्व करेंगे बच्चों की एंजाइटी को और कोशिश करेंगे स्टेप बाय स्टेप इस सीरीज़ को फॉलो कराएँ।
तो
कम से कम हमने चार इस तरह के सेशन प्लान किए हैं जिसमें बच्चों की सारी एंजाइटी को हम दूर करने की कोशिश करेंगे।
जी सर, सबसे पहला क्वेश्चन तो सर ये है कि JEE की एग्ज़ाम में जो मैथ्स है उसमें अपन कितना टाइम डिवोट करें सर?
सर ऑब्वियसली मैथ्स वो सब्जेक्ट है जो बच्चों आप लोगों ने क्लास टेंथ में इंजीनियर बनने के समय देखा था, तो यस ये टफेस्ट सब्जेक्ट है तीनों सब्जेक्ट में से, तो आपको टाइम इसमें कंपेरेटिवली ज़्यादा देना चाहिए। तो जो रेशियो है वो कुछ इस तरह से मेंटेन कर सकते हो कि आपको minimum three hours to four hours तो मैथमेटिक्स को देना ही चाहिए अपनी JEE Main की मैथमेटिक्स या JEE की पूरी jee advanced और मेन की जर्नी के लिए, कि रोज़ आप कम से कम तीन से चार घंटा मैथमेटिक्स की प्रैक्टिस को करें, चाहे उसको दो टुकड़ों में करें, दो फेजेज़ में करें या आप तीन फेजेज़ में करें, लेकिन उसको प्लान ज़रूर करें। तीन फेजेस ज़्यादा हो जाते हैं तो दो टुकड़े काफ़ी होते हैं, दो दो घंटे के दो सेशंस काफ़ी होते हैं और वो सफिशिएंट प्रैक्टिस होती है। उसमें आप अपने आप को ये मत फील करें कि आज कम किया ज़्यादा किया, जो आपने किया वो अच्छा किया, ये सेटिस्फेक्शन के साथ आप नेक्स्ट डे पर आगे बढ़ जाएं।
जी, और सर बहुत से क्वेश्चन की तरफ बच्चों की तरफ क्वेरी आ रही है कि जो स्ट्रेटेजी है मैथ्स के लिए वो सर क्या होनी चाहिए ड्यूरिंग प्रिपरेशन?
वही सर मैंने बताया कि आपको रोज़ नियम से मैथमेटिक्स में तीन से चार घंटे, चार घंटे का एवरेज बनाते हुए डेडिकेट करना चाहिए। साथ ही प्रैक्टिस के लिए वो विद्यार्थी ये सोचे कि इन चार घंटों के हिसाब से वो ये ना सोचे कि उसे एक घंटे में JEE Main का एग्जाम देना है। अगर वो रिवीजन कर रहा है तो रिवीजन करने में डेफिनेटली थोड़ी स्पीड JEE Main लेवल की नहीं होती है कि आपको एक घंटे में 25 क्वेश्चन सॉल्व करने, तो वो अगर वो सोचेगा तो वो नेगेटिव सोचेगा अपने बारे में।
जी सर।
तो उसकी जगह वो सोचे कि एक घंटे में जितना पढ़ रहा हूँ मैं, दस क्वेश्चन बारह क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ, लेकिन वो अच्छे से कर रहा हूँ तो काफ़ी है। तो तीन घंटे अगर वो निकाल रहा है, तीन से साढ़े तीन घंटे निकाल रहा है और रोज के चालीस सवाल लगा ले रहा है, I think that is sufficient for the study. और छः दिन में अगर वो चालीस सवाल प्रैक्टिस कर, चालीस सवाल पर डे प्रैक्टिस कर रहा है, छः दिन में दो सौ चालीस सवाल प्रैक्टिस करेगा, तो अपने आप उसको लगेगा एकदम से एक ही हफ्ते में वो ग्रोथ फील कर पाएगा।
और सर मैथ्स में अपन कुछ डिटेल में चैप्टर डिस्कस करें, जैसे अपना एफ ओ है सर, जी सर।
फंडामेंटल ऑफ अलजेब्रा, ये बिल्कुल फंडामेंटल चैप्टर है। अगर आप देखो तो इसमें कुल मिलाकर अभी तक बारह सवाल आए हैं पिछले तीन चार सालों में मिलाकर, मतलब दो हज़ार दो हज़ार उन्नीस से लेकर दो हज़ार चौबीस तक बारह ही क्वेश्चन आया। तो इसको करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मॉडुलस से गिने चुने आठ दस सवाल हैं और वो बच्चा उसको आराम से फिनिश कर लेगा मॉडुलस के सवालों को, और आराम से एक घंटे में फंडामेंटल अलजेब्रा का एक की स्टार्ट उसे मिल जाएगा। तो वो स्टार्ट करते समय ऐसे क्या बोलते हैं, स्टार्टअप, स्टार्टर अपन लेते हैं तो स्टार्टर के नाम पर आप फंडा, फंडामेंटल ऑफ अलजेब्रा और लॉगरिथम ले सकते हैं, क्योंकि लॉगरिथम में भी ज़्यादा सवाल नहीं पूछे गए हैं। तो भले ही लॉगरिथम के सवाल बहुत क्रिटिकल लगते हैं बच्चों को, तो उसमें 9 क्वेश्चन अभी तक पूछे गए हैं। तो PYQ JEE Main का अगर बात करें तो उसमें 9 क्वेश्चन लॉगरिथम के और 12 क्वेश्चन फंडामेंटल ऑफ अलजेब्रा के मिलाकर वो 1 से 2 घंटे के अंदर इसके एक्सपर्ट बन सकता है, अगर ठीक से सोल्यूशन देख देख के प्रोसीड करे तो।
और सर सेट थ्योरी चैप्टर जो है वो?
सेट थ्योरी में हमारे पास क्या चैलेंज आ सकता है कि सेट थ्योरी में दो तरह के सवाल भी मिक्स हो रहे हैं सर। एक तो उसमें पीएनसी बेस्ड काउंटिंग प्रॉब्लम्स भी आ रही है, तो वो थोड़े क्रिटिकल सवाल हैं। मतलब ऐसा नहीं है सेट थ्योरी के आसान सवाल भी आ रहे हैं, तो डिफिकल्ट क्वेश्चन भी पीएनसी के साथ मिक्स होकर इंटीजर टाइप में पूछे गए हैं। तो बच्चों को वहां पर कॉशियस रहना है। मतलब कहने के लिए सेट थ्योरी आसान लगता है, लेकिन जब नंबर ऑफ सेट्स के ऊपर सवाल आते हैं या इंटीजर टाइप में कुछ बढ़िया सवाल पूछते हैं, लैंग्वेज को ट्विस्ट कर रहे हैं, तो वहां पर कॉशियस रहकर बच्चों को आंसर देना चाहिए। तो इस चैप्टर में थोड़ा कॉशियस रहकर काम करें। तो अभी तक कुल मिलाकर जो डेटा मेरे पास है लगभग 20-22 सवाल पूछे गए हैं पिछले 5 सालों के दौरान, तो बच्चे उसको भी कवर कर सकते हैं सेम डे के दिन। तो कुल मिलाकर इतने सारे चैप्टर हैं, अगर सेम डे हम 3 चैप्टर्स टिक टिक कर लेते हैं तो बच्चों को इतना अच्छा फील होगा कि हमने 3 चैप्टर निपटा दिए।
जी। इतना हो गया मेरा।
हाँ, तो वो अच्छा फील होगा क्योंकि 36 के आसपास चैप्टर है मैथ्स में, तो 3 चैप्टर पहले दिन निपटा लेते हैं, भले ही छोटे चैप्टर्स हैं, लेकिन अगर एक एक सवाल भी अगर उनसे अपना कवर हो गया, कुल मिलाकर इन 3 चैप्टर से 2 सवाल भी कवर हो गए, तो एक बढ़िया एडवांटेज मिल जाता है कि कैसे बच्चा जो है वो 75 के ऊपर 100 में से ला सकता है।
जी। और सर अपन अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन चैप्टर की बात करें तो उसमें सर कौन कौन से टॉपिक्स वगैरह पॉइंट्स ध्यान में रखने हैं सर अपने को?
क्वाड्रेटिक इक्वेशन में हमारे पास बहुत सारी वेराइटीज़ हैं, और टॉपिक की बात करें तो रिले रूट्स के ऊपर उसमें बहुत ज़्यादा सवाल पूछे गए हैं। न्यूटन्स फॉर्मूला से रेगुलरली वो सवाल पूछ रहे हैं JEE Main में, और लोकेशन ऑफ रूट से कंपेरेटिवली कम सवाल पूछे गए हैं, थ्योरी ऑफ इक्वेशन से भी कम सवाल पूछे गए हैं। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो रूटीन जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो relation between roots and coefficient से पूछे गए हैं, साथ में न्यूटन्स फॉर्मूला से ज़्यादा वेटेज वाले सवाल पूछे गए हैं। और देखा जाए तो 60 के आसपास सवाल आए हैं पिछले 5 सालों में, लगभग एक क्वेश्चन हर एक सेशन में पूछा गया है, ऐसा अपन मान के चल सकते हैं। तो इसको करने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा, और इसमें और कुछ एक्स्ट्रा करने की कोशिश ना करें। जो JEE Main के PYQs हैं वो किसी भी चैप्टर में एक्सीलेंस लाने के लिए काफ़ी हैं, तो बच्चे इसके अलावा और कुछ प्रैक्टिस अभी फ़िलहाल करने की ना सोचें, ये मेरा सोचना है। तो इसको इस तरह से प्लान करें कि पहले 3 दिन आप सेट थ्योरी, पहले, पहले दिन जो है set theory, fundamental of algebra और लॉगरिथम फिनिश करने हैं, पहला दिन आपका हो गया। फिर क्वाड्रेटिक इक्वेशन तक आप सेकंड डे तक फिनिश कर सकते हैं, तो आपको बहुत अच्छा फील होगा कि आपने 2 दिन के अंदर एक सब्सटेंशियल चीज़ कवर कर ली है।
जी। और सर जैसा कि आपने बताया sir thirty six chapters are there in JEE, तो बच्चों के मन में कहीं ना कहीं ये प्रश्न रहता है कि सर पूरा एंटायर सिलेबस जो है वो कवर करना या कुछ कुछ चैप्टर अपन स्किप भी कर सकते हैं सर?
स्किप कर सकते हैं, मतलब उसमें बहुत कॉशियस स्किप बहुत ज़रूरी है। एक बार टचअप करना ज़रूरी है सर हर एक चैप्टर का। थ्योरी अब पता होना चाहिए कि अब आप कैलकुलस के सारे चैप्टर आपको पढ़ने ज़रूरी है क्योंकि क्लास ट्वेल्थ में भी काम में आएंगे बच्चों के, अगर ट्वेल्थ बोर्ड का एग्जाम है तो। और इलेवंथ के भी चैप्टर आप स्किप नहीं करना चाहते हैं तो कौन से चैप्टर स्किप करेंगे नहीं करेंगे, उसकी एक पूरी हमने लिस्ट बनाई है, पूरे प्लान्स बनाए। तो आप आज का सेशन एंड तक देखेंगे बच्चे और आने वाले सेशंस अगर रोज़ देखेंगे तो उससे उनको वेरियस प्लान जो हमने मैथमेटिक्स में डिज़ाइन किए हैं, plan A, plan B, plan C, plan D, तो उनमें से कोई भी एक प्लान पूरे फेथ के साथ बच्चे फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली जो हमारा मिशन है बच्चों को कैसे गाइड कर सकते हैं 75 मार्क्स के ऊपर लाने के लिए, वो कामयाब हो सकता है। तो एक स्ट्रैटेजी बहुत जरूरी है। JEE Main एक स्ट्रैटेजिकल एग्जाम है, है ना भाई।
बिल्कुल।
प्रैक्टिस तो चाहिए चाहिए, वो सब तो है ही सही, लेकिन आप एक स्ट्रेटजी बना लोगे तो आप एक मिनिमम थ्रेशोल्ड को ओवरकम कर लोगे। उसके ऊपर कितना ला सकते हो, कितना बार आपने रेज किया है, वो आपकी इच्छा है, वो आपकी क्षमता के ऊपर है, लेकिन एक मिनिमम थ्रेशोल्ड के लिए आप इतना काम करें।
और सर क्योंकि JEE Main की एग्ज़ाम जो नज़दीक है और कुछ समय बाद jee advanced की एग्ज़ाम भी आएगी, तो बच्चों को कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन होता है कि सर दोनों की जो प्रिपरेशन है उसमें क्या अप्रोच होना चाहिए सर, फंडामेंटल करे या नंबर ऑफ क्वेश्चंस करे, क्या करे सर?
देखिए, इस समय अब थ्योरी पढ़ने का समय नहीं है। मैथमेटिक्स में थ्योरी ज़्यादा होती भी नहीं है सर, है ना।
जी
और अपनी मैथमेटिक्स में बड़ी प्यारी सी बात है कि आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करते हो, वेराइटीज प्रैक्टिस करते हो, डिफिकल्ट सवाल भी लगाते हो, आसान भी लगाते हो, तो हर एक सवाल का एक अपना इंपॉर्टेंस है। और हर एक सवाल की इंपॉर्टेंस के साथ जब आप आगे ग्रो करते हो तो आपका जो डेवलपमेंट है, एकेडमिक डेवलपमेंट है मैथ्स का, बहुत ब्यूटीफुल तरीके से आगे बढ़ता है। तो उसमें ये बच्चे ये ना सोचे कि jee advanced और JEE Main की मैथमेटिक्स में कुछ अंतर है, दोनों में सेम है, दोनों का डेवलपमेंट भी सेम है, है ना। तो अगर आप JEE Main की मैथमेटिक्स तैयार कर लेते हो तो एडवांस की काफ़ी थॉट प्रोसेस आपके तैयार हो चुके होंगे, क्योंकि मेन में भी सर कई सारे सवाल बहुत ट्विस्ट होके आए हैं।
बिल्कुल सर।
कई सारे पेपर आसान थे मेन के, लेकिन कई सारे पेपर में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो एडवांस लेवल के भी थे, तो वहां से भी आपका एडवांस का टच छूटेगा नहीं। फिर भी अगर आपको लगता है कि किसी चैप्टर में आपको jee advanced की प्रैक्टिस करनी है इन बिटवीन इन दो महीने के दौरान, तो आप प्लान कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं, लेकिन मेन के लिए जरूरत नहीं है।
जी। और सर अपन सीक्वेंस चैप्टर की बात करें, sequence series,
sequence and series ये काफ़ी मज़ेदार चैप्टर है, इससे एक से दो सवाल हर एक सेशन में पूछे गए हैं और किसी सेशन में दो सवाल भी आते हैं, किसी में एक सवाल आता है। और मिसलेनियस सीक्वेंस से सवाल ज़्यादा पूछते हैं ये लोग, स्पेशल सीरीज से यूजुअली ज़्यादा ज़्यादा सवाल पूछते हैं कंपेरेटिवली। अगर देखें तो टोटल 62 क्वेश्चन स्पेशल सीरीज से पूछे इन लोगों ने। AMGM से जो बच्चों को डर लगता है लेकिन उससे सवाल कम पूछे, लेकिन ये नहीं बोल सकता कि अभी तक सवाल कम पूछे तो इस साल सवाल कम पूछेगा। मेन ने, JEE Main ने हर साल पैटर्न को चेंज किया है।
चेंज करा है सर, बिल्कुल।
मैथमेटिक्स में भी सर वो वेटेज हर साल स्विच करता रहता है, तो देखते हैं इस साल क्या होने वाला है। लेकिन हाँ बच्चों मैं तो ये बोलूंगा कि सीक्वेंस सीरीज एक इंपॉर्टेंट और बेस्ट चैप्टर है, तो ये आप प्लान करके आए और देखिए आप 200 सवाल के आसपास इसमें पिछले पाँच साल में पूछे गए हैं, मतलब एक से दो सवाल हर एक सेशन में पूछे गए हैं, तो वेटेज काफ़ी अच्छा हो गया और इसमें प्रैक्टिस ज़्यादा चाहिए होगी बच्चों को।
काफ़ी ज़्यादा वेटेज है।
लेकिन ये 193 क्वेश्चन जो अपने अप्रोक्सीमेटली दिख रहे हैं 190, तो इसमें बच्चे ये कर सकते हैं कि अगर आधे सवाल भी छांट लेते हैं कि हर एक वैरायटी के कम से कम उसने आधे आधे सवाल भी कर लिए तो वो बहुत अच्छा कंफर्टेबल जोन में आ जाएगा बच्चा।
हम्म।
तो ये मत सोचे कि बच्चों आपको पूरे 190 क्वेश्चन लगाने की जरूरत है। ये हम डेटा आपको बता रहे हैं कि हाँ भाई इतने क्वेश्चन आपको मिलेंगे, लेकिन आप आधे सवाल कर लोगे तो आपको ज़्यादा अच्छा फील होगा, अलग अलग टाइप के।
अलग अलग टाइप के।
तो आपके अंदर सारे वेरिएशन है और, और कैलकुलेशन इतनी प्यारी प्यारी है सर कई सारे सवालों में, और कैलकुलेशन करवाने में मतलब कैलकुलेटिव बहुत है JEE Main, कंसेप्ट तो है ही सही, लेकिन कैलकुलेशन भी बहुत करवा रहा है और लिमिटेड टाइम में करना है।
बिल्कुल। यस, लिमिटेड टाइम में करना वो।
तो वो बच्चा वहाँ एग्जाम में डायरेक्ट जाकर करे तो वो गलत हो जाता है। कई बार बच्चा क्या करता है सर, मैंने क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन की अप्रोच देखी है, फिर अगले सवाल भी बढ़ गया। अब जब तक बच्चे का फाइनल आंसर नहीं निकला है ना अपने हाथों से, वो सवाल वो सही कर ही नहीं सकता। उसको सही करने के लिए एग्जाम के समय उस पर्टिकुलर प्रोफाइल को आखिरी तक सॉल्व करना बहुत जरूरी होता है, आंसर मिलाना जरूरी होता है। तो याद रखना बच्चों, जिस क्वेश्चन का आपने आंसर मिलाया या जिस प्रोफाइल का आपने आंसर मिलाया, जिस कैलकुलेशन को आपने एंड तक कंप्लीट किया है, एक्चुअली वही आपके स्कोर में कन्वर्ट होती है।
और सर एक अपने पास बहुत ब्यूटीफुल चैप्टर है पीएनसी, जो बहुत ही ट्रिकी है सर, उसके बारे में अपन कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं?
परमुटेशन कॉम्बिनेशन में भी बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं JEE Main में, लेकिन एक अच्छी बात पता है क्या है सर, बहुत टफ सवाल नहीं पूछे गए। मतलब टीएनसी से टफ कैटेगरी के सवाल आए हैं, मैं स्वीकार करता हूं, लेकिन उतने वेराइटीज में नहीं आए हैं। तो 131 क्वेश्चंस टोटल पूछे गए हैं, जिनमें से अगर आप काउंट करोगे तो 10 से 12 ही सवाल है जो बहुत टफ हैं, बाकी सारे रूटीन क्वेश्चंस हैं जो रेगुलर अपन करते हैं।
रेगुलर जो अपन करते हैं प्रैक्टिस।
तो यहाँ पर बच्चा इस चैप्टर को कर सकता है चाहे तो, तो डरने की जरूरत नहीं है। मतलब कई बार पीएनसी को लेकर बच्चा इसलिए डरता है कि वो सोचता है कि वो जो बहुत अलग थिंकिंग वाला सवाल है वो आएगा, नहीं, उसकी जरूरत नहीं है। जो रूटीन क्वेश्चंस आपके आए हैं वही इस, इस एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आप उसी को फॉलो कर सकते हैं। यहाँ देखिए डिविजिबिलिटी, डिविजिबिलिटी प्रॉब्लम्स जो हैं सर, वो उसमें से 25 क्वेश्चन, उस तरह के 25 क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो पर्टिकुलर प्रोफाइल को इन्होंने ज़्यादा पिंच किया है, आप उस पर भी प्रैक्टिस ज़्यादा कर सकते हैं।
और सर इसी के साथ एक चैप्टर जो है बहुत ईजी और बहुत प्यारा beautiful binomial theorem.
Binomial theorem sir easy नहीं है, मैं यहाँ पर आपको बोलूंगा, क्योंकि ये एक मिसकंसेप्शन है, बाइनोमियल थ्योरम इजी होता है। आप बच्चे के पर्सपेक्टिव से सोचो, बच्चे को बाइनोमियल थ्योरम सबसे टफ लगता है सर, कई बार पीएनसी से भी टफ लगता है बहुत सारे बच्चों को।
जी। यस सर,
तो बाइनोमियल थ्योरम में और प्रोफाइलिंग बहुत ज्यादा है, वैरायटी बहुत ज्यादा है।
वैरायटी।
अगर आप यहाँ पर बाइनोमियल थ्योरम के 160 सवाल सोच रहे हो ना, तो JEE Main ने मिक्स करके इतने सारे सवाल बनाए, इतने सारे वैरायटीज बनाए, डेटा को इतना सारा मैनिपुलेट किया है कि बच्चे को भी लगता है और टीचर को भी लगता है यार कितनी ज्यादा अच्छी मिक्सिंग करी है सवालों की। तो आपको इन 160 में से कम से कम 100 सवालों की प्रैक्टिस करके जाना पड़ेगा इन चैप्टर में एक्सेलेंस लाना है तो।
और most important topic sir binomial theorem है।
बाइनोमियल थ्योरम में हमें प्रोफाइल्स हर एक तरह की देखने को मिली है। सबसे ज्यादा सवाल जनरल टर्म, मिडिल टर्म और नंबर ऑफ टर्म्स पे आए, जो कि सबसे आसान पोर्शन होता है, लेकिन पेपर टू पेपर चीजें डिपेंड करती है। जैसे 2024 की बात करें तो 2024 में हमारे पास जो सवालों का डेटा था वो हर एक सेक्शन से लगभग पूरा पूरा आया है।
एनजीटी से कम सवाल आए तो घबराओ मत बच्चों, न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म से ज़्यादा सवाल आते नहीं है, तो उसको लेकर आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आप टच करना चाहते हो एक एक प्रोफाइल, मतलब होता क्या है सर कि बच्चे क्या करेंगे, अगर इस डेटा को देखकर वो प्रोफाइल कर जाएंगे जिससे ज़्यादा सवाल आए तो भी नुकसान है, बाकी छूट जाएंगे।
बाकी छूट जाएंगे।
तो आपको अगर कोई चैप्टर पूरा एक्सीलेंस पे लाना है तो आप कम से कम हर एक वेराइटी का कम से कम दो दो सवाल तो करके जाएं, एक या दो सवाल तो करके जाएं, तब तो आपको लगेगा कि जित-, अ, ये सब्सटेंशियल लेवल पे चैप्टर तैयार हुआ है। तो बच्चों ये जो हमने ग्रेडिंग करी है सब टॉपिक्स की, तो इसको फॉलो करते हुए आप इस बात को समझें कि आप हर एक वैरायटी के कम से कम दो दो सवाल तो करके जाएं, जितनी वैरायटी हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस की है, तब जाके आपकी ग्रोथ आपको फील हो पाएगी और आपका वो चैप्टर अच्छे से तैयार हो पाएगा।
और जो सर हम पैकेज की बात कर रहे थे उसको डिस्कस करते हैं, उससे पहले सर एक क्वेश्चन आ रहा है बच्चों की तरफ से कि जब अपन रिवीजन करते हैं मैथ्स में, अब देखो सर थ्योरी सब्जेक्ट तो है नहीं मैथ्स, तो जब रिवीजन करते हैं तो उसमें बाय थ्योरी जाए, बाय क्वेश्चन जाए, बाय PYQ जाए, which is the best approach sir?
बताता हूँ सर, अभी क्या होता है, बच्चे जब रिवीजन करेंगे, अब क्या टाइम कम है, तो कई सारे बच्चे अब नोट्स उठा के देखेंगे, तो क्लास नोट्स उठा के जब देखेंगे ना तो दो बातें होंगी, या तो क्लास नोट्स के बेसिस पर वो नोट्स को या थ्योरी को लिखेंगे, शॉर्ट नोट्स बनाएंगे, लेकिन अभी क्या है मैथमेटिक्स में टाइम कम है और नंबर ऑफ क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए बहुत ज़्यादा है।
Yes,
तो बच्चा ऐसा भी कर सकता है कि सवाल के सॉल्यूशन देख देख के नोट्स को रिवाइज कर ले। जैसे कि मैंने अभी बताया, मान लो बाइनोमियल थ्योरम है, ये जो आपको दिख रहा है बाइनोमियल थ्योरम स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, तो बाइनोमियल थ्योरम में हमारे पास 157 प्रॉब्लम है, लेकिन हर एक प्रोफाइल के दो दो क्वेश्चन वो सॉल्यूशन देख के तैयार कर ले, तो इससे क्या हो गया सर, नोट्स तैयार हो गए।
हाँ,
अब हर एक प्रोफाइल के दो दो क्वेश्चन तैयार हो गए तो प्रोफाइल भी तैयार हो गई। उसके बाद बाकी जो सवाल है वो बिना सॉल्यूशन देख के करे, प्रैक्टिस करे, तो उसको अपनी ग्रोथ फील हो जाएगी और उसको बहुत अच्छे से उसकी, अ, उसको मजा आएगा।
प्रैक्टिस कर
ठीक है,
जी। और सर हमने जो प्लान रेडी करा है जिसको अगर बच्चे ये चैप्टर्स कर लेते हैं तो 75% एटलीस्ट, अ, अचीव कर सकते हैं, उसको डिस्कस करते हैं।
बिल्कुल सर, यहाँ पर एक लिस्ट मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, एक पैकेज हमने बनाया बच्चों, काफ़ी एनालिसिस करने के बाद, पिछले 2-3 सालों का एनालिसिस करने के बाद, कि किस तरह से हम 20-22 सवाल 25 में से, क्योंकि पैटर्न अब चेंज हो गया है, जो इंटीजर टाइप है उसमें अब नंबर ऑफ क्वेश्चंस में ऑप्शंस नहीं मिलेंगे, तो जो 10 क्वेश्चन आते थे इंटीजर टाइप में वो 5 ही रहेगा और पांचों के पांचों आप अटेम्प्ट कर सकते हो, उसमें कोई ऑप्शन नहीं आप छोड़ोगे, वो अभी आपके 100 मार्क्स में काउंट हो रहे हैं।
या जी। जी।
तो बच्चा वाइजली चूज कर सकता है इन सवालों को, इन चैप्टर्स को। क्वाड्रेटिक इक्वेशन से एक क्वेश्चन आ रहा है यूजुअली, सीक्वेंस सीरीज से 2 क्वेश्चन, बाइनोमियल थ्योरम से एक सवाल, स्ट्रेट लाइन से एक सवाल, स्टैटिस्टिक्स से एक सवाल, रिलेशन और फंक्शन मिलाकर 2 सवाल आ रहे हैं, आईटीएफ से एक सवाल, डिटर्मिनेंट और मैट्रिक्स से 2 सवाल, एक सवाल डिटर्मिनेंट से, एक सवाल मैट्रिक्स से, लिमिट कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी से 2 सवाल आ रहे हैं, एक सवाल लिमिट से, एक सवाल कंटिन्यूटी या डिफरेंशिएबिलिटी से, और इनडेफिनेट से एक और डेफिनेट से 2 सवाल डिफरेंशियल इक्वेशन से दो सवाल तैयार हो जाएंगे, वेक्टर थ्री से कुल मिलाकर तीन से चार सवाल तैयार होते हैं और प्रोबेबिलिटी एक। तो ये एक पहला पैकेज हो गया जिसमें आपको 23 क्वेश्चन आउट ऑफ 25 तैयार हो रहे हैं। आप 20 के टारगेट लेके चल सकते हैं।
यस,
कोई इनमें से भी कोई चैप्टर आपको टफ लगता है तो उसको एक घबराओ मत, है ना, कर तो पूरा लो, एक बार कर तो पूरा लो, लेकिन उसका पेन मत लो, मतलब घबराओ मत उससे, उससे ज़्यादा इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है।
ओमिट कर जी सर,
तो भी आप चाहो तो 20 क्वेश्चन का, 23 क्वेश्चन का डेटा आप करके जाओगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि इसमें जो चैप्टर हमने नहीं इंक्लूड करे हैं, जो सबसे बड़ा डर होता है, ट्रिग्नोमेट्री हमने इंक्लूड नहीं किया, पीएनसी इंक्लूड नहीं किया, सर्कल और कॉनिक सेक्शन हमने इंक्लूड नहीं किया, स्टिल हम लोग अचीव कर पा रहे हैं 20 क्वेश्चन का डेटा। तो बच्चों, कई बार बच्चों को लगता है कि ये चैप्टर छूट गया तो मेरा बहुत नुकसान हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है। आप ध्यान से एनालिसिस करके देखो, 75 मार्क्स 100 में से यहाँ से भी निकाले जा सकते हैं, 99 परसेंटाइल के अंदर यहाँ से भी आ सकते हैं। यही हमारा मैसेज है, परेशान होने की जरूरत नहीं है, रास्ते बहुत सारे होते हैं, बस आपको तय करना आना चाहिए।
बिल्कुल सर। सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस सेशन के लिए, और बहुत अच्छा गाइडेंस मिल गया होगा बच्चों को। ऐसे ही अपन मिलते रहेंगे अगले सेशन के साथ।
बिल्कुल सर, थैंक यू.
चलिए सर, थैंक यू।